तो शुरू हो चुका है Bigg Boss सीजन 14 का दूसरा पड़ाव, यानी कि छह लोग घर के अंदर आएंगे। अब भाई पांच लोगों की तो एंट्री हो चुकी है, लेकिन बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि भाई वहां पे राखी सावंत कहाँ है। राखी सावंत के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ है, लेकिन भाई हर किसी के बारे में मेरा क्या है ख्याल और किस तरीके से लगा मुझे दूसरा पड़ाव। चलिए बात करते हैं इस वीडियो में। मैं हूं मंदार और आप देख रहे हैं act Riders. इस Review में हर एक Contestant के ऊपर मैं बात करूंगा और एपिसोड के शुरुआत से जाऊंगा। पहली एंट्री वहां पे हुई थी विकास गुप्ता की। विकास गुप्ता का जो सीजन था ये मुझे बहुत ज्यादा पसंद था और इसी सीजन से मैंने Bigg Boss देखना शुरू किया था। उसके पहले वाले सीजन मैंने इतना फॉलो नहीं किया था Bigg Boss, लेकिन ये सीजन शिल्पा शिंदे, विकास गुप्ता, हितेन इन, तेजवानी, इनका जो सीजन था ये मैंने बहुत करीब से फॉलो किया था। और इस सीजन की बात की जाए तो भाई विकास गुप्ता ट्रूली मास्टरमाइंड थे और हर एक चीज वो जिस तरीके से घर में करते थे और जिस तरीके से अपना दिमाग लगाते थे, भाई बहुत अच्छा लगा देखने में। इस बार भी विकास गुप्ता की फिर एक बार घर के अंदर एंट्री हुई है। हालांकि सीजन 11 के बाद हर एक सीजन में इनकी एंट्री होती है, लेकिन फिर एक बार इनको ट्रॉफी जीतने का चांस मिल रहा है। और ये घर में आने के बाद इनको कुछ टास्क दिए गए हैं, यानी कि रुबीना अभिनव में झगड़ा लगाना, फिर किसी एक का साथ देना, उसके बाद घर का राशन खत्म करना, रात में लोगों को जगाना। चार टास्क है टोटल, पांच थे। Rahul का टास्क अब खत्म हो गया, वो नहीं है अभी। तो भाई चार में से तीन टास्क इनको कंप्लीट करने हैं। भाई एक ही दिन में वहां पे टास्क पूरे कंप्लीट करते हुए विकास गुप्ता दिख रहे हैं। और ये जिस तरीके से मास्टरमाइंड है, ये तो टास्क कंप्लीट करेंगे ही करेंगे। जी हाँ, क्योंकि इतने भी हार्ड या टफ टास्क नहीं है, लेकिन ये टास्क इसीलिए दिए हैं क्योंकि यार जो व्यूअर्स बाहर बैठ रहे हैं इनको अब तक कुछ भी नहीं मिला है सीजन तेरह के जो पहले पड़ाव के Contestant थे उनकी तरफ से। और अभी भी ये ठंडे ही है, ये जो चार लोग अभी जो घर में है वो अभी भी ठंडे ही है। ये नए लोग आकर आप एंटरटेन कर रहे हैं, इस तरीके से मुझे कुछ लग रहा है और मजा भी आ रहा है, स्पेशली आर्शी खान की तरफ। लेकिन फिलहाल पहली एंट्री थी वहां पे विकास गुप्ता की और विकास गुप्ता ने ये सारी चीजें कही, लेकिन विकास गुप्ता की एक बात मुझे सही नहीं लगी। अब ये इन्होंने क्यों कही मुझे पता नहीं, क्या टास्क के लिए कही होगी पता नहीं, लेकिन इन्होंने ये एक बात वहां पे इनको कही अभिनव शुक्ला को कि यार तुझे तू जो है अपनी कुर्सी वहां पे जो वहां पे जास्मीन भसीन है इनको अगर दे देता तो तू महान बन जाता। भाई कहाँ का महान। अगर विकास गुप्ता के विकास गुप्ता ने जिस तरीके से कहा उस तरीके से अगर अभिनव अपनी कुर्सी छोड़ देता फिर जास्मीन भसीन पहले फिनाले में पहुंच जाती और उसके बाद Rahul Vaidya को ये फोर्स नहीं करते, घर से बाहर नहीं निकालते और सिंपल सी बात है वहां पे अभिनव शुक्ला का eviction हो जाता। तो अभिनव शुक्ला ने जो गेम खेला है खुद के लिए, ये गेम सही था और इन्होंने अगर महानता दिखाई होती तो भाई ये महान तो बन जाते लोगों में, लेकिन ये घर से बेघर हो जाते, ये बात तो पक्की है। तो ये बात मुझे कहीं ना कहीं थोड़ी सी गलत लगी इस मास्टरमाइंड की। अब आते हैं भाई आगे की एंट्री वाली। ये मोहतरमा कहाँ से लाई है? ये युगांडा से लाई है क्या कहाँ से लाई है? मतलब इनको मैंने ना देखा है इससे पहले सीजन वन में थी या कब थी पता नहीं इनका क्या है, लेकिन अब आप कहोगे भाई आप इनके बारे में क्या क्या नाम इनका, कश्मीरा, कश्मीरा नहीं कैशमीरा, कहाँ की कैश, युगांडा की कैश। मतलब आप कहोगे कि क्यों इतना भाई इतना संतप्त क्यों हो आप, रुबीना के शब्द में हिंदी के प्योर लैंग्वेज में इतने संतप्त क्यों हो। मैं आपको बताना चाहूंगा ये जब घर के अंदर आ रही है तो भाई ये खुद को इंटेलिजेंट बता रही है, खुद से ही खुद की तारीफ देखो, खुद को इंटेलिजेंट बताया, उसके बाद खुद को एनालिटिक बताया, मैं बहुत एनालिटिक हूँ, इसके साथ खुद को लॉजिकल बताया। और जब जास्मिन ने इनको कहा कि कश्मीर आई ना, कश्मीरा नहीं कैशमीरा, कहा कि कहा कि कैश, मतलब मैं ये नहीं कहता कि खुद की तारीफ नहीं करनी चाहिए, लेकिन अंदर आते ही इतनी खुद की तारीफ, और जब ये अंदर आई तो भाई जागो, शेर आया, शेर आया, कहाँ से, युगांडा से आया शेर, मतलब कहाँ से आया शेर यार। इस तरीके के Contestant मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं जो खुद से ही आके खुद की तारीफ करते और बोलते कि भाई मैं जो हूं ना, मैं कुछ अलग ही हूं और मैं आके अब हंगामा कर दूंगी। आप पहले कुछ करो, फिर ऑडियंस डिसाइड करेगी कि आप क्या हो, आप इंटेलिजेंट हो या लॉजिकल हो, एनालिटिक हो। भाई इतनी सारी बातें स्टार्ट में की, उसके बाद कहीं दिखी ही नहीं पूरे शो में, कहाँ गई थी, चद्दर के अंदर गई थी, कहाँ गई थी। तो इस तरीके से मुझे कुछ लगी ये कैशमीरा। और इस कैशमीरा ने वहाँ पे कहा, कुछ इनको टाइप करने को बोला था मैसेज। ये भाई टास्क उन्हीं लोगों को बताते, विकास गुप्ता की बात छोड़ दो आप, टास्क उन्हीं लोगों को बताते, Bigg Boss को पता है कि ये घर के अंदर जाके कुछ करने वाले है ही नहीं। तो इसी में से एक Rahul महाजन भी थे और ये भी थी जिनको कुछ टास्क दिया गया और उन्होंने मैसेज टाइप करके कुछ कुछ लिखा। बिल्कुल भी मतलब ऐसा कहते हैं ना कि इसको कुछ लॉजिक ही नहीं था। बात की जाए जो इन्होंने कहा कि जास्मिन भसीन ने मास्टर स्ट्रोक प्ले किया है, जास्मिन भसीन का इसमें कुछ मास्टर स्ट्रोक है ही नहीं। अब अली गोनी इनके लिए आए थे और Bigg Boss ने इस तरीके से टास्क डिजाइन किया था कि Bigg Boss को भी पता था कि जास्मिन अंदर ही रहेगी, अली गोनी वहां पे सेक्रीफाइस करेंगे। तो भाई इसमें कोई मास्टर स्ट्रोक वाली बात है ही नहीं। तो यहाँ पे जाहिर सी बात है जास्मिन भसीन को भड़काने की चीज वहां पे कही है कैश मीरा ने, तो इनकी कैश कब खत्म होगी, जल्दी खत्म करेंगे। और ये जो कैश मीरा है, ये कैश मीरा बहुत बड़े गुस्से का शिकार बनेगी रुबीना दिलैक और जास्मिन भसीन, इन दोनों में से किसी एक की। ये आप लिख के ले लो, अभी पेन निकालो और लिख के ले लो कि इस कैशमीरा की कैश खत्म करेंगे ये लोग घर वाले। अगर ये ना इन लोगों की वहां पे शिकार नहीं बनी तो कोई ना कोई इनको अपने आड़े हाथों में जरूर लेगा। जी हाँ, तो ये मुझे कहीं ना कहीं गलत लगी। इनकी एक ही बात अच्छी लगी जो इन्होंने इजाज खान को कि आपको जानवरों से प्यार है, मुझे भी जानवरों से बहुत ज़्यादा प्यार है, एनिमल लव मुझे भी बहुत अच्छा लगता है कि यार जानवरों से प्यार करो, बाकी भाड़ में जाए दुनिया, लेकिन जानवरों को कभी तकलीफ नहीं देना, ये बहुत अच्छी चीज़ लगी। उसके बाद हम देखते हैं कि विकास कश्मीरा ने वो टास्क के लिए झगड़ा किया और घर वालों को उठाया, टास्क की बात थी। अब बात करते हैं आर्शी खान के एंट्री में। जी हाँ, आवाम देख रही है आर्शी खान वापस से Bigg Boss के घर में जा रही है। आर्शी खान की अगर बात की जाए तो भाई इनकी उर्दू मुझे बहुत अच्छी लगती है, जो उर्दू वर्ड्स वो इस्तेमाल करती है तो भाई ये मुझे बहुत अच्छा लगता है। इनकी उर्दू हो जाए या फिर रुबीना दिलैक की एक हम बोलते हैं ना कि उच्च दर्जा की हिंदी, वो भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। भाई हर एक लैंग्वेज की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। मुझे अच्छी मराठी बोलने वाले भी बहुत अच्छे लगते हैं। मुझे, मैंने मराठी सीखी, मैंने संस्कृत सीखी, मैंने हिंदी सीखी है, मैं उर्दू भी सीखने का प्रयास कर रहा हूँ। हर एक वर्ड में मैं ऐसा लग रहा ना मुझे पीएचडी करनी चाहिए, सिर्फ इंग्लिश थोड़ी सी मेरी कच्ची है, लेकिन चलिए वो भी हो जाएगी पक्की, आप तो हमारे साथ है ही। अब देखते हैं भाई, तो आर्शी खान की एंट्री में आर्शी खान मुझे ऐसा लगा कि भाई ये बहुत ज़्यादा एंटरटेनिंग है, और इनकी और विकास गुप्ता की जोड़ी मुझे कैसे लगी, ये लगे मुझे टॉम एंड जेरी जैसे कि आर्शी खान है टॉम और विकास गुप्ता है जेरी। जेरी के पास होता है दिमाग और टॉम इसको देता है वहां पे तकलीफ। जी हाँ, अब ये बहुत ज्यादा तकलीफ देगी वहां पे विकास गुप्ता को, और विकास गुप्ता अपना दिमाग लगाएगी। जिन लोगों ने सीजन 11 देखा नहीं है, मैं आपको बताना चाहूंगा कि विकास गुप्ता और आर्शी खान बहुत अच्छे दोस्त थे, लेकिन घर के बाहर जाने के बाद जो पैसों की चीज हुई थी उसके बाद इनका झगड़ा हुआ था। लेकिन अब जो है, अब शायद हो सकता है कि सीजन खत्म होते होते ये दोनों फिर एक बार दोस्त बन जाएंगे। लेकिन आर्शी खान का दूसरा टारगेट कौन है? दूसरा टारगेट है वहां पे अभिनव शुक्ला। जी हाँ, ये अभिनव को इतने करीब खींचना चाहती है कि अभिनव को पापा बनाने की वहां पे बातें कर रही है और रुबीना दिलैक के सामने। जी हाँ, लेकिन शायद मुझे ऐसा लगता है कि अभिनव को इन चीज़ों से फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन अगर अभिनव पे ये तो डोरे डाल रही है, अभिनव अगर इनके झांसे में आ जाता है तो भाई दिक्कत की बात है यहाँ पे। लेकिन भाई एंटरटेनमेंट तो इसमें पूरा होगा, क्योंकि पहले वाले जो Contestant थे यार कुछ कर ही नहीं रहे थे। अभी भी मैं अगर सोचता हूं कि Bigg Boss सीजन 14 के पहले पड़ाव को, तो भाई यार ऐसा लगता है ना कि क्यों मैं देख रहा हूँ यार, मैं क्यों Review कर रहा हूँ। मैंने कुछ दिन वहाँ पे बीमारी के बाद Review नहीं किए और ठीक लगने के बाद भी मुझे Review करने की इच्छा नहीं हो रही थी, लेकिन अब जो है अब मुझे बहुत अच्छा लग रहा है Review करने में, क्योंकि यार ये जो एंटरटेनिंग लोग हैं ना ये घर के अंदर आ चुके हैं। चलिए आर्शी खान के बारे में मैंने बोल दिया, अब बात की जाए manu panjabi की। manu panjabi मास्टरमाइंड है, चतुर है, चालाक है। जिस तरीके से आपने इनके यूट्यूब पर भी Review देखे होंगे, ये पहले एज अ कॉमनर घर के अंदर गए थे, फिर वो फाइनलिस्ट भी बन चुके थे, उसके बाद वो बाहर आकर YOUTUBER बने, अपने थॉट्स वहाँ पर रखे लोगों के सामने, लोगों का प्यार इन्होंने इकट्ठा किया, और अब वापस से इनको Bigg Boss के घर के अंदर ट्रॉफी जीतने का मौका है। और घर के अंदर जाते ही जिस तरीके से खबरें आ रही है, मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कैप्टन बन चुके हैं। जी हाँ, ये आते ही कैप्टन बन चुके हैं और इन्होंने वहाँ पे विकास गुप्ता का जो स्ट्रैटेजी थी, जो प्लान था, वो वहाँ पे देखा और इन्होंने समझा कि भाई Rahul को बता रहे थे वो कि Rahul तू इसके बातों में मत आ, शायद इसको कोई टास्क दिया गया है, यानी कि घर वालों को उठाने का। तो जिस तरीके से manu panjabi ने ये सब कुछ जो परखा है, ये मुझे बहुत अच्छा लगा और इनका वहां पे जो है घर में योगदान बहुत अच्छा लगेगा। और एक बात मैंने नोटिस की इन सब लोगों में, तो भाई यहाँ पे पहले दिन इनकी जो है ग्रुप्स बन चुके हैं, यानी कि manu panjabi, इजाज खान, आर्शी खान और अब नई एंट्री के बारे में जिन जिनके बारे में अभी मैं बता रहा हूँ, Rahul महाजन, तो इनका यहाँ पे ग्रुप बन चुका है। भाई जो पहले Contestant थे भाई इनके ग्रुप ही नहीं बने, कहीं ना कहीं इसको Bigg Boss भी जिम्मेदार है, क्योंकि स्टार्ट में उन्होंने तीन जो सीनियर्स थे वो घर के अंदर भेजे, इनकी वजह से इनके ग्रुप भी नहीं बन पाए। लेकिन जब ये सीनियर्स गए तो भाई इनका टीआरपी भी चला गया और बाकी जो घर के बच्चे लोग हैं ये कोई कंटेंट ही नहीं दे रहे थे। जैसे वो पहले बार थे वैसे वहाँ पे बाकी के हफ्तों में वो रहने लगे, क्योंकि पहले जो सारा कंटेंट ला रहे थे वो सीनियर्स ला रहे थे और सीनियर जाने के बाद भाई Bigg Boss को दिखाने के लिए कुछ था ही नहीं। और इसी वजह से Bigg Boss ने पिछले हफ्ते बहुत सारे लोगों का eviction कर दिया और सिर्फ चार लोग रख दिए हैं, वो भी ऐसे ही रख दिए, नहीं तो भाई ये पूरे के पूरी पलटन, नई पलटन अंदर डाल देते। अभी भी और वाइल्ड कार्ड्स होने वाले और शायद पिछले गए हुए Contestant भी आ सकते हैं। भाई Rahul Vaidya का नाम भी है, Aly गोनी का नाम भी है, कंफर्म न्यूज़ नहीं है, लेकिन जैसे कंफर्म मेरे पास आएगी मैं आपको जरूर बताऊंगा कि भाई इनका वापस आने का चांस बहुत ही ज्यादा है। जी हाँ, तो बात की जाए अब अगले एंट्री की, यानी कि Rahul महाजन के बारे में मैं इतना कुछ नहीं बोलूंगा क्योंकि इनसे मुझे कुछ ऐसा इंप्रेसिव बात नहीं लगी। इनको राजा बनाया था तो ये बहुत सारी चीज़ें कर सकते थे, बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें वो वहाँ पे कर सकते थे यार, मतलब बहुत करने के लिए था, लेकिन इन्होंने कुछ भी नहीं किया। इसको तकलीफ मत दो, उसको तकलीफ मत दो, यार नहीं, कुछ तो करो, आप राजा हो, आप हुक्म तो करो भाई। राजा कुछ भी कर सकता है प्रजा के साथ। आप इससे आप बाहर निगेटिव देखने लगोगे या फिर आपको नॉमिनेट करेंगे ये लोग, इस तरीके का डर आप स्टार्ट में ही बोल के दिखा रहे हो, यानी कि आप कहीं ना कहीं थोड़े से वीक जा रहे हो। आप आए हो तो एंजॉय करो ना यार, जैसे एंजॉय करो, Nomination गया सब भाड़ में, जाओ अंदर एंजॉय करो। तो फिलहाल ये हुआ। उसके बाद हमने ट्रेलर देखा, छोटा सा प्रोमो देखा, उसमें कैप्टनसी टास्क है और कैप्टनसी टास्क में वहाँ पे क्राउन है जो हर किसी के पास छः राउंड में पास होगा और एंड में जिसके पास रहेगा वो बनेगा घर का अगला कैप्टन। जिस तरीके से खबरें आ रही है उस तरीके से manu panjabi का नाम है जो अगला कैप्टन वहां पर बन चुके हैं। आज के Review की बात की जाए तो हर एक Contestant के बारे में मेरे ख्यालात कुछ इस तरीके से है। भाई आपको कैसे लगे ये सारे Contestant, कमेंट सेक्शन किसका है, कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट करिए और बताइए आपके ख्यालात क्या है। और एक बात मैं आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि भाई एंटरटेनिंग कुछ तो अलग लगा। पहले पड़ाव से अगर दूसरे पड़ाव को, इस पड़ाव को कंपेयर किया जाए, पहले एपिसोड को कंपेयर किया जाए तो भाई मतलब ऐसा लगा कि हाँ यार मेरा जो एक घंटा था वो वेस्ट नहीं गया, कुछ तो मुझे देखने मिला जो मुझे पहले कुछ भी नहीं देखने मिल रहा था। वही वही झगड़ा, वही इजाज का गुस्सा, वही जास्मिन रुबीना, यार मतलब हद हो रही थी। लेकिन ये नए लोग जो है ये अब मजा लाएंगे Bigg Boss के घर में। भाई आपका क्या है इन सारी चीज़ों पर कहना, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख देना। इसी Bigg Boss के सीजन में अब आगे जाके मजा दुगना होने वाला है। जैसे जैसे अलग अलग अपडेट आएंगे Nomination के बारे में, कैप्टनसी टास्क के बारे में आपको बताता ही रहूंगा। तो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही अगर आप को मैं अच्छा लगता हूँ तो भाई जाइए हमारे Instagram पे act Riders zero six पे, वहाँ पे हम आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, उसकी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। फॉलो करें वहाँ पे, यहाँ पे सब्सक्राइब करें और देखते रहिए act Riders. धन्यवाद।